Hello friends, welcome to cook with Shagun. आज हम बनाएंगे सर्दियों वाला गाजर का हलवा। जी हाँ, अभी सर्दियों में ये लाल वाली गाजर बहुत ही ताज़ी मिलती है, तो इससे बहुत ही बढ़िया सा हलवा बनता है और ये गाजर से जो हलवा बनाते हैं उसका टेस्ट ही अलग होता है। तो चलिए बनाते हैं गाजर का हलवा। दो किलो गाजर से हम हलवा बनाएंगे, उसमें हम दूध का यूज़ नहीं करेंगे। तो दो किलो गाजर को मैंने पानी से साफ़ कर लिया था। उसके बाद जो इसके छिलके हैं वो निकाल दिए थे, फिर से दो बार पानी से इसे साफ़ कर लिया था। उसके बाद यहाँ पे फूड प्रोसेसर में ग्रेट कर लेंगे। आप ग्रेटर की मदद से भी ग्रेट कर सकते हो। मैंने थोड़े फूड प्रोसेसर में किए थे, थोड़े बार ग्रेटर में किए थे। सारे गाजर यहाँ पे घिस चुके हैं। अब हम एक बड़ी कढ़ाई लेंगे और उसमें चार से पाँच बड़े चम्मच घी डाल देंगे। घी गर्म हो जाए उसके बाद गाजर को हम डाल देंगे इसमें। कढ़ाई को हम ढकने के बाद हाई फ्लेम पे गाजर को हम नरम होने के लिए छोड़ देंगे पाँच मिनट के लिए। पाँच मिनट के बाद आप देख सकते हो कि थोड़े से गाजर हमारे नरम हो चुके हैं। फिर से हम इसे मिक्स करेंगे और पाँच सात मिनट के लिए इसे ढक्कन ढकने के बाद छोड़ देंगे। तो आप देख सकते हो कि थोड़ा थोड़ा सा पानी इसमें से निकलना शुरू हुआ है। और इसी तरह से अब हमें क्या करना है कि दस मिनट के लिए गाजर को फिर से हाई फ्लेम पे भूनना है। जैसे जैसे हम गाजर को भुनेंगे उसमें से जो पानी है वो रिड्यूस होने लगेगा। गाजर को अच्छी तरह से भुना हुआ होगा तो ही गाजर का टेस्ट अच्छा आएगा और गाजर का हलवा थोड़ा लंबा समय तक चलेगा। तो आप देख सकते हो कि जो पानी था उसमें से चला गया है, अब इसमें पानी बिल्कुल भी नहीं है। इसी टाइम पे हम यहाँ पे जो शक्कर है वो डालेंगे। तो आधा कप लिया है और एक वन फोर्थ कप लिया है। इसी तरह से मैंने शक्कर का मेज़रमेंट किया है यहाँ पे। और सौ ग्राम यहाँ पे लिया है मावा। जो ये खोया है मावा वो है बिना शक्कर वाला, यानी कि मीठा नहीं है। तो यहाँ पे शक्कर वन फोर्थ कप मैंने ज़्यादा डाली है। अगर आप मीठा खोया लेते हो तो आपको यहाँ पे वन फोर्थ कप शक्कर ऐड नहीं करनी है। उसके बाद यहाँ पे मैंने एक बड़ी चम्मच इलायची पाउडर डाला है और इन सबको हम मिक्स कर देंगे। जो खोया है इसे हमें गाजर में मिलाना है अच्छी तरह से। इसके जो क्रम्स है वो रहने नहीं चाहिए। और इसी वजह से, इस मावे की वजह से ही इस गाजर के हलवे का टेस्ट बहुत ही बढ़िया आता है। तो देख सकते हो कि गाजर का हलवा एकदम हमारा रेडी है। देख सकते हो कितना बढ़िया सा ये भुना है और जो मावा था उसमें मिल चुका है। इसमें दूध की ज़रूरत नहीं है, इसी मावे की वजह से ही ये गाजर का हलवा बहुत ही टेस्टी डिलीशियस लगता है। तो ज़रूर इस तरह से आप बनाना गाजर का हलवा, आपको बहुत पसंद आएगा। अब हम यहाँ पे ड्राई फ्रूट्स ऐड करेंगे। ड्राई फ्रूट्स को हम यहाँ पे थोड़ा सा घी में फ्राई करेंगे। तो इसके लिए एक बड़ा चम्मच पैन में घी लिया है। उसके बाद थोड़े से काजू और बादाम लिए हैं और किशमिश लिए हैं।
आपको जितना डालना है उतनी क्वांटिटी में आप ले सकते हो और इसे काट के हम इस तरह से भून लेंगे। काजू, बादाम और जो किशमिश है वो भून जाए उसके बाद हम इसे हलवे में मिक्स कर देंगे। ये भुना हुआ जो ड्राई फ्रूट्स है वो बहुत ही गाजर के हलवे में अच्छा लगता है और एकदम क्रंची साइज़ का टेस्ट आता है। बस इसे मिल, मिला लीजिए और गरम गरम गाजर के हलवे को सर्व कीजिए। और अगर ये वीडियो थोड़ा सा भी पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए। आपके फ्रेंड्स और फैमिली ग्रुप में इसे शेयर कर सकते हो और चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हो जो बिल्कुल फ्री है। जो सब्सक्राइब का लाल बटन है उसके ऊपर आपको क्लिक करना है। उसके बाजू में जो बेल आइकन है उसके ऊपर भी प्रेस कर दीजिएगा, जिससे मैं जैसे ही नया वीडियो अपलोड करूँगी आपको नोटिफिकेशन तुरंत ही मिल जाएँगी। Thank you for watching.